एक गांव में शारदा और anamika सास बहू रहा करती थी। वो किसी से भी बहुत अच्छी तरह से बात करते थे और अपनी बातों से उन्हें मंत्रमुग्ध कर देते थे। anamika को पैसों में बहुत दिलचस्पी थी। जब भी वो कोई काम करती थी तो हमेशा यही सोचती थी कि वहां से पैसे कैसे कमाया जाए। अमीर होने के लिए सास बहू को सही दिशा नहीं मिल रहा था। वो दोनों बस अवसर के तलाश में थे और दिन काट रहे थे। एक दिन उनके पड़ोसी पार्वती उनके यहाँ आती है। उसे देखकर anamika कहने लगती है, अरे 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 अरे, किसे ऐसे भगा रही हो? अरे अरे, आपको नहीं पार्वती दीदी, वो कुत्ता घर के अंदर आ गया था, उसे भगा रही थी। पर आज यहाँ आप मरने के लिए क्यों आई हैं? ऐसा क्यों कह रही हो? बस दीदी, मैं पूछ रही हूँ, आप यहाँ आज कैसे आई? वो घर पे टमाटर नहीं है, उन्हें सब्जी में डालने थे, टमाटर खत्म हो गए हैं। तुम्हारे पास है तो 2 टमाटर दे दो। अरे अरे, मेरे घर में भी खत्म हो गया है, अब क्या करें दीदी? पर तुम्हारे घर में तो थे ना। रुको, मैं दीदी से पूछती हूँ। शारदा दीदी, शारदा दीदी।
कौन है? इस तरह से कौन बुला रहा है?
मैं हूँ दीदी, पड़ोसी पार्वती।
क्या हुआ पार्वती, अभी भी तुम फेयर एंड लवली इस्तेमाल करती हो?
आपको कैसे पता?
तुम्हारा चेहरा देख के ही समझ गई थी। बहुत पहले तुमने मेरे घर से फेयर एंड लवली चुराया था ना, इसीलिए पूछा अभी भी लगाती हो कि नहीं।
मैं चोरी क्यों करूँ दीदी, जरूरत पड़े तो मैं खरीद नहीं सकती हूँ क्या? अच्छा ये सब छोड़िए, मुझे टमाटर चाहिए था, अगर आपके पास है तो मुझे 2 टमाटर दीजिए।
अगर टमाटर चाहिए तो अपने घर से बैगन ले आओ, तभी मैं तुम्हें दूंगी, नहीं तो नहीं दूंगी।
टमाटर भी नहीं चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए।
मैं दूंगी, पहले लेकर तो आओ। अरे भाग क्यों रही हो?
शारदा की ऐसी बातें सुन के पार्वती वहां से भाग जाती है। सासू माँ की हरकत देख के anamika जोर जोर से हंसने लगती है। अरे सासू माँ, आपने ऐसा क्या किया कि वो यहाँ से खिसक ली?
बहुत पहले भी वो आया करती थी रोज रोज कुछ ना कुछ मांगने के लिए, तो मैंने उसे कहा था घर से जाके सब्जी ले आओ। फिर वो जैसे ले आई, मैंने कहा तुम्हारी सारी सब्जियां खराब है, और मैं अपने घर के एक टोकरी में उसे सजा के रख ली। उसके सारे सब्जियां खत्म हो गए, ये देखकर वो बहुत डर गई। तब से इस सदमे के कारण वो इस तरफ कभी नहीं आती थी।
शारदा की ऐसी बातें सुन के anamika हंसने लगती है। सास बहू में जब हंसी मजाक चली रही थी तभी टीवी पर टमाटर को लेकर एक खबर आती है।
टमाटर के भाव बहुत बढ़ गए हैं, अब सोने से भी ज्यादा भाव में टमाटर बिक रहे हैं। लोग टमाटर खरीदने के लिए लंबी कतार में खड़े हो रहे हैं। कुछ लोगों ने जायदाद बेच दी है बस टमाटर खरीदने के लिए। ये कैसी खबर आ रही है टीवी पे?
कुछ अजूबा जैसा लग रहा है।
टमाटर उगाने वाले किसान अब करोड़ों के भाव की गाड़ियां खरीद रहे हैं। दूसरी तरफ युवा पीढ़ी कह रही है अगर नौकरी ना देना है तो ना दे, बस हर महीने 5 किलो टमाटर दे दे, नहीं तो वे आंदोलन करेंगे। ये खबर सुनते ही शारदा बेहोश होकर गिर जाती है। शारदा के मुंह में पानी छिड़क के अनामिका उसे होश में ले आती है।
मैंने जो सुना वो सच है?
सच है माँ, सच। पर हम एक बार बाहर जाके लोगों के पास जान सकते हैं कि बात सच है या गलत। ऐसा कहकर अनामिका शारदा बाहर जाती हैं, जहां कई लोग सब्जियां बेच रहे थे, पर वहां पे किसी के पास टमाटर नहीं थे। उन्होंने सभी से पूछा, सभी ने कहा कि टमाटर के भाव बहुत ज्यादा महंगे हो गए हैं। एक दिन के अंदर टमाटर के भाव इतने क्यों बढ़े? तभी अनामिका को एक परिकल्पना आती है। सासू माँ, मुझे अमीर बनने का एक मौका मिल गया। हम टमाटर मार्ट शुरू करेंगे और बस टमाटर बेचेंगे।
सोना है क्या जो इस तरह बेचेंगे?
अब टमाटर सोने के समान हो गया सासू माँ, आप बस चुप रहिए और देखते रहिए मैं कैसे व्यापार करती हूँ। इस तरह से अनामिका एक सेंटर देखती है और वहाँ पे tomato mart शुरू करती है। कई लोगों को पता चलता है टमाटर मार्ट के बारे में। वो वहाँ आके लंबी लाइन लगा देते हैं, पर अनामिका के पास टमाटर ही खत्म हो जाता है। शारदा को टेंशन होती है।
अब क्या करोगी तुम? लोग लाइन लगा के इंतजार कर रहे हैं।
आपको कुछ नहीं पता सासू माँ, आप बस देखते रहिए। फिर अनामिका सभी लोगों को संबोधित करते हुए कहने लगती है, देखिए अभी टमाटर की कीमत बहुत ज्यादा है, इसीलिए हमें उसे बहुत ही सावधानी पूर्वक आपको सौंपना होगा। अच्छा टमाटर देना हमारा कर्तव्य है। आज आप आधी राशि दे और कल आके शेष राशि दे और टमाटर ले जाए। ऐसा करने से आपको अच्छे और गुणवत्ता टमाटर मिलेंगे। मुझे भरोसा करें और ये जान ले कि मुफ्त में किसी को भी टमाटर नहीं मिलने वाला। अनामिका की ऐसी बातें सुन के लाइन में लगे लोग आधा पैसा दे देते हैं। फिर अनामिका शहर जाती है और वहां से टमाटर खरीद ले आती है। वहां से वो कम पैसों में खरीद के यहाँ पे बेचती है। इस व्यापार से अनामिका को अच्छा मुनाफा मिलता है। ये देखकर शारदा बहुत खुश होती है। आइए आइए, डंडे के साथ टमाटर का एक भाव, डंडे के बिना टमाटर का एक भाव। बहुत ही गुणवत्ता और अच्छे टमाटर, आइए ले जाइए। स्पेशल ऑफर आपके लिए, पैसों की पूरी गारंटी। याद रखिएगा, फ्री में टमाटर नहीं मिलेगा।
वाह वाह, बहुत बढ़िया बहू। ये देख के मुझे लग रहा है अंबानी रिलायंस मार्ट की तरह हमारा ये मार्ट है। तुम टमाटर मार्ट शुरू करके करोड़पति बन जाओगी। तुम पे बहुत गर्व है बेटा।
शुक्रिया माँ जी, अब तक हमें इससे बहुत मुनाफा हुआ है। जब तक उन्हें टमाटर नहीं मिलते हैं, ये हमारे लिए अच्छा व्यापार रहेगा। शारदा anamika इस तरह सोचते हैं और अपने व्यापार को चारों तरफ फैला देते हैं। हर शहर में वो टमाटर मार्ट खोल लेते हैं। ऐसे फैल गया मानो कि टमाटर मार्ट का मतलब ही anamika है। अब वो बहुत फेमस हो चुकी थी। anamika कई बेरोजगार लोगों को अपने यहाँ काम भी देती है। कुछ ही दिनों के अंदर anamika अच्छी गाड़ी, बंगलो, नौकर चाकर, इस तरह anamika अमीरों के लिस्ट में शामिल हो जाती है। शारदा बहुत खुश होती है और अपनी बहू को टमाटर मार्ट से पैसे कमाते देख बहुत उत्साहित होती है। बहू की चतुराई के कारण परिवार एक स्तर पर पहुंच गया और सुखी जीवन बिताने लगा। पूरे देश में anamika को नंबर 1 बिजनेस वुमन का अवार्ड भी मिला। एक गांव में शारदा और प्रसाद दंपति रहते थे। उनका एक बेटा था जिसका नाम था रमेश। शारदा रमेश से बहुत प्यार करती थी, उसका बहुत जतन से देखभाल करती थी, पर कभी-कभी प्रसाद को अपनी पत्नी की हरकतों की वजह से भुगतना पड़ता था। शारदा हमेशा सोचती थी कि वो अपनी बातों से जीत जाए। अगर कभी किसी चीज पर शक होता था तो ना सोचती थी ना समझती थी, बस वो हंगामा कर देती थी। प्रसाद को इस वजह से बहुत भुगतना पड़ता था, पर वो अपनी पत्नी के बिना रह भी नहीं सकता था। तभी एक दिन प्रसाद कहते हैं,
शारदा, शारदा, कहाँ हो तुम?
पिताजी, माँ यहाँ नहीं है।
अरे मेरी पत्नी कहाँ गई? कहाँ तुमने उसे भेज दिया सुबह सुबह? मैं जब तक कॉफी नहीं पीता मेरी नींद खुलती नहीं। अरे बेवकूफ, हम दोनों को अलग करके छोड़ोगे क्या?
पिताजी, आप ऐसी बातें करेंगे तो मैं माँ को कह दूंगा, फिर आपको पता ना क्या होगा।
करो करो, तुम मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो। आह, मेरा सर दुख रहा है।
ओह पिताजी, माँ आपके लिए कॉफ़ी बना के गई है, आप उसे पी लीजिए। कॉफ़ी आपके लिए किचन में तैयार है। रमेश की बातें सुन के प्रसाद जल्दी से भागते हुए किचन में जाते हैं और गर्मा गर्म कॉफ़ी पी लेते हैं। फिर थोड़ा वक्त मिलते ही वो अपने बेटे के पास आते हैं। देखते हैं कि वो फोन पर किसी से चैटिंग कर रहा है।
फोन में किसके साथ बिजी हो? कौन है वो लड़की?
पिताजी, आपको कैसे पता?
सब पता है, हम भी कभी तुम्हारी उम्र के थे। ये बताओ वो लड़की कौन है?
ये सब जानकर आप क्या करेंगे?
मैं कुछ नहीं करूंगा, पर मैं तुम्हारी माँ को बताऊंगा। तुम्हें परेशान करने के लिए काफी है।
नहीं नहीं पिताजी, बताता हूँ। लड़की का नाम anamika है, मेरे साथ ही पढ़ती है, वो तिरुपति से है।
हमारे कलयुग के भगवान के घर के पास। बहुत खुश हुआ मैं। तो बताओ कब तुम लोग शादी करोगे? कब उसके घर में भी इस बारे में खबर दोगे?
ये क्या पिताजी, आपने तो सब सुना, आपके बिना मैं कुछ कर सकता हूँ? मुझे बहुत डर लग रहा है इस बारे में माँ को बताने में।
सब घर में बेटा बाप से कहने में डरता है, हमारे घर में तो उल्टा है। जैसे ही तुम्हारी माँ आती है मैं कुछ करता हूँ, तुम्हें कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। मैं तुम्हें बुलाऊंगा और प्यार के बारे में जब पूछूंगा तो हाँ कहना।
ठीक है पिताजी। थोड़ी देर में ही शारदा जो बाहर गई थी वो लौट आती है। जैसे ही शारदा घर आती है रमेश बहुत डर जाता है, पर प्रसाद शर्माते हुए शारदा के पास जाके बैठते हैं।
क्या हुआ शारदा, थक गई हो? कहाँ गई थी?
हाँ जी, पैदल चलने गई थी थोड़ा सा।
अगर तुम ऐसे ही चलने जाओगी तो घर कौन देखेगा? একটা কফির জন্য কত কষ্ট পেয়েছি, दया नहीं आती मुझ पे। अगर घर पे बहू होती तो वो सुनती। बेटे की अब शादी करा दो, आज ही मैं लड़की देख आता हूँ, उससे शादी तय कराओ।
अरे अरे, तुम अकेले कैसे फैसला ले सकते हो? मेरी भी तो राय होनी चाहिए।
हमारी पसंद की लड़की का क्या फायदा, हमारे बेटे को भी तो पसंद आनी चाहिए। हमें उसे पूछना चाहिए कि उसके मन में कोई है या नहीं। रमेश, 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 इधर आना जरा।
हाँ कहिए पिताजी।
क्या तुम्हें किसी लड़की से प्यार है या फिर तुम्हारे मन में है तो बता दो, नहीं तो हमारी पसंद से शादी करनी होगी।
हाँ पिताजी, मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ। बस सोच ही रहा था कि इस बारे में आप लोगों को कैसे बताऊं।
अगर तुम अपने पिताजी से नहीं कह सकते तो मुझे कम से कम कहो। मैंने क्या कभी तुमसे ना कहा है किसी चीज के लिए? अजी जाइए, आज ही उस लड़की के साथ शादी तय करके आइए, जाइए।
ऐसा कहकर शारदा anamika के घर जाती है उसके साथ शादी तय करने। anamika बहुत ही सुशील लड़की थी। शारदा उसे देखते ही एक ही बार में उसे पसंद कर लेती है। इधर शादी तय होती है और एक हफ्ते के अंदर शादी हो भी जाती है। शादी के बाद एक दो लोग anamika के बारे में शारदा को बुरा भला कहते हैं। दूर की रिश्तेदार सरस्वती और लक्ष्मी आके anamika के बारे में जो मुंह में आता है वो कह जाती है। यही कि anamika खूंखार है, घर पे आए लोगों का वो ख्याल नहीं रखती है, हमेशा फोन या दूसरे किसी काम में व्यस्त रहा करती है। ससुराल जाने के बाद वो घर का सारा काम शारदा से करवाएगी, शारदा के साथ वो फुटबॉल की तरह खेलेगी। अब ऐसी ऐसी बातें सुन के शारदा बहुत परेशान हो जाती है। उसे लगने लगा कि ऐसी बहू लाकर उसने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार ली। उस दिन anamika ससुराल जाने वाली थी। शारदा ने ऐसा किया कि उसे वो घुसने ही नहीं दी।
शारदा, क्या हो गया? तुम बहू को अंदर क्यों नहीं आने दे रही हो?
माँ, क्या हो गया? तुम्हें anamika तो बहुत पसंद थी ना, अब तुम anamika को अंदर क्यों नहीं आने दे रही हो?
बेटा, हमें बेवकूफ बनाया गया है। ये लड़की बहुत ही खूंखार है। ये आके हमें इस घर में शांति से रहने नहीं देगी। इस घर में इसे मत लाओ बेटा, मेरी बात मानो। अगर तुम चाहते हो खुश रहना तो इसे अंदर मत आने देना।
माँ, तुम ये सब क्या कह रही हो? तुम्हें ये सारी उल्टी सीधी बातें anamika के बारे में किसने कहा माँ?
शारदा, ये तुम हो ऐसा कह रही हो? तुम इतनी परेशान क्यों हो? मैंने तुम्हें इससे पहले कभी भी इतना परेशान नहीं देखा।
मुझसे बड़ी भूल हो गई। बस सुना बेटे को प्यार है, पर हमने इस लड़की के बारे में खबर नहीं ली। इस बात के लिए मैं दुखी हूँ।
शारदा की ऐसी बातें सुन के सभी लोग बड़े आश्चर्य थे। ये सुनकर anamika गुस्से से कहने लगती है, सासू माँ आपसे ये सब बातें किसने कही? जरूर किसी ने कही होगी तभी आप कह रही हैं। बताइए किसने कही ये सब बातें?
और कौन, तुम्हारी दो बुआ।
अच्छा, तो उनकी बातें आप सुन रही हैं। अब आप मेरी बातें सुनिए। मेरी इस चचेरी बुआ का एक बेटा है। उनके बेटे के साथ मेरी शादी होने वाली थी, पर मैं उससे शादी नहीं की। रमेश से प्यार हुआ इसीलिए उसी से शादी की। उनके बेटों से शादी नहीं की इसीलिए वो मुझे परेशान कर रही है। पर सासू माँ आप उनकी बातें सुन के मेरे साथ ऐसा कर रही है। आप सच मानिए सासू माँ, मैं आप लोगों को बहुत पसंद करती हूँ। anamika जब ऐसा कहकर रोने लगती है तब शारदा को सच का एहसास होता है। उसके बेटे को, उसके पूरे परिवार को anamika बहुत प्यार करती है, पर उसने बहू को दुखी किया ये सोचकर वो दुखी हो जाती है। फिर वो anamika को गले लगा लेती है। फिर वो अपने बहू को घर के अंदर ले जाती है और सभी को मिठाई भी खिलाती है। सास बहू के इस प्यार को देखकर उसके रिश्तेदारों को बहुत जलन होता है और वो वहां से चली जाती हैं। तब से शारदा anamika को बहू जैसा नहीं बल्कि अपनी बेटी के तरह प्यार करती है। बहू के आने से घर में खुशियां फैलती है।